हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज से मैं आपको इस चैनल पर डबल एक्सल साइज़ के हाफ़ बाजू जेंट्स sweater को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू करूँगी। आज इसका ये पार्ट नंबर एक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऊन और हेल्थ के अनुसार फंदे लेना, डिजाइनर फंदे डालना, बॉर्डर बुनना और बॉर्डर के बाद ये जो डिजाइन बनाया गया है, इस डिजाइन को बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस जेंट्स sweater को बनाने के लिए मैंने ये ओसवाल कंपनी की तीन प्लाई वाली ऊन ली है। ये ओसवाल कंपनी की शेड नंबर सत्रह है। अब इस ऊन से इस जेंट्स sweater को बुनने के लिए ये देखिए, बॉर्डर में मैंने 10 नंबर की सिलाई ली है और बॉर्डर के बाद इसमें मैंने 9 नंबर की सिलाई यूज की है। अगर आप भी तीन प्लाई वाली ऊन से जेंट्स sweater बनाना चाहती हैं तो बॉर्डर के लिए 10 नंबर और बॉर्डर के बाद आप इसमें 9 नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा। और अगर आपकी ऊन इस तरह से नॉर्मल वाली है जिसमें तीन तार अलग-अलग नहीं होते हैं, इस ऊन से जेंट्स sweater बनाना चाहती हैं तो बॉर्डर के लिए आप 11 नंबर की सिलाई लीजिए और बॉर्डर के बाद आप इसमें 10 नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा। अब हमें इसमें फंदे डालने हैं। अगर आप इस तीन प्लाई वाली ऊन से डबल एक्सेल साइज का जेंट्स sweater बनाना चाहती हैं तो आप 10 नंबर की सिलाई लीजिए और बॉर्डर बनाने के लिए आप इसमें 107 फंदे डाल लीजिएगा। और बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद इसमें मैंने 17 फंदे बढ़ाए हुए हैं, क्योंकि ये जो हमने डिज़ाइन बनाया है इस डिज़ाइन को बनाने के लिए 10 के मल्टीपल प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं, तो 124 फंदे हमारे हो जाएँगे, क्योंकि 107 हमने बॉर्डर के लिए 17 फंदे ऊपर बढ़ाए हैं तो 124, 124 में ये डिज़ाइन इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसे वाली ऊन से डबल एक्सल साइज का ये जेंट्स sweater बनाना चाहती हैं तो आप 11 नंबर की सिलाई लीजिए और उसमें 115 फंदे आप डाल लीजिएगा। बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद ऊपर आप इसमें 19 फंदे बढ़ा दीजिएगा, जिससे आपके 134 फंदे बॉर्डर के बाद हो जाएँगे। 134 फंदे में भी आपका डिजाइन इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको इसमें ये जो डिजाइनर फंदे डाले गए हैं ये फंदे डालना सिखाऊंगी और फिर मैं आपको ये बॉर्डर बनाना बताऊंगी। तो ये देखिएगा, इस तरीके से आप अपनी सिलाई ले लीजिएगा और अपनी ऊन को इस तरह से डबल करके और यहाँ पर एक नोट लगा दीजिए। जितना लंबा फंदा आपको ये रखना हो डबल वाला उतना बना लीजिएगा, क्योंकि हमें जब ज़्यादा फंदे डालने होंगे तो ये डबल वाला धागा भी हमारा काफ़ी लंबा होना चाहिए। मैं आपको थोड़े से फंदे में ये बॉर्डर बनाना सिखाऊंगी और कम से कम फंदे में ऊपर वाला डिजाइन बताऊंगी, क्योंकि तरीका हमारा सेम ही होता है। तो ये देखिए, जो हमने डबल धागा कर लिया है इसको इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद ये जो हमारा सिंगल वाला धागा है इसके बीच में से ऐसे निकाल के इसको हम सिलाई पर ले लेंगे और ये देखिए, ये जो हमारा डबल वाला है इसको हम खींच देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से डबल वाले को खींचने के बाद हमारा ये एक फंदा बन गया है। अब हम डिजाइनर फंदे डाल रहे हैं तो देखिए उसके लिए कैसे करेंगे। ये जो डबल वाला धागा है इसको अपनी उंगलियों पर ऐसे रख लीजिए और ये जो सिंगल वाला है इसे हम पैर के अंगूठे में इस तरह से लपेट देंगे। इस डबल वाले को इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और देखिए इसको ऐसे ऊपर की तरफ रख देंगे और सिंगल वाले धागे को देखिए बीच में लेकर आएंगे और इसे सिलाई के ऊपर ले लेंगे। अब डबल वाले को हम ऐसे खींच देंगे। अब इसको हमने दूसरा फंदा बनाने के लिए नीचे की तरफ फोल्ड करना है और सिंगल धागे को इसके बीच में से निकाल कर सिलाई पर लाना है और डबल वाले को खींच देना है। फिर से देख लीजिए, इसको आप ऐसे पकड़िए, इस तरीके से फोल्ड कीजिएगा कि ये इसके ऊपर आए और सिंगल धागा देखिए ऐसे रखना है। इसे हम सिलाई पर लाएंगे और डबल वाले को खींच देंगे। अब जब इसको फोल्ड करेंगे तो नीचे की तरफ कर देंगे और इसके बीच में से ये जो सिंगल धागा है इसे सिलाई के ऊपर ले लेंगे और डबल वाले को खींच देंगे। एक बार फिर से आपको फंदा बनाकर दिखाती हूँ। देखिए, इसको ऐसे पकड़ लीजिए और फोल्ड करके इसके ऊपर रखिएगा। ये जो सिंगल धागा है इसे सिलाई पर लाइए और डबल वाले को खींच दीजिए। फिर नीचे की तरफ फोल्ड करना है और इसको ऐसे बना देना है। आपको इसमें जितने भी फंदे बनाने हैं उसी हिसाब से इनको बना लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये 21 फंदे डाले हैं। तो आप अपने हिसाब से ये वाली ऊन हो तो 115 फंदे डाल लीजिए और इस तरह की पलाई वाली ऊन हो तो 107 फंदे डाल लीजिए, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर कम फंदे में बनाकर दिखाऊंगी। आगे आपको सेम रिपीट करते जाना है, सिर्फ फंदे का अंतर आएगा कि मैं यहाँ पर कम फंदे में बता रही हूँ, आपके यहाँ इस तरह से ज़्यादा होंगे। तो फंदे डालने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एक नोट लगा देनी है, जिससे यहाँ से ये फंदे खुलते नहीं हैं।
और उसके बाद आप इसमें एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से बिल्कुल उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर दीजिए, जिससे ये जो किनारी होती है ये थोड़ी सी मोटी बन जाती है और बिल्कुल मजबूत होती है। तो मैं ये दो सिलाइयाँ उल्टी बुनकर कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना ली हैं। अब हम ये बॉर्डर बनाएंगे। तो ये देखिए, पहला फंदा इसका एस स्टिच है, इसे आप उतारिए या इस तरह से उल्टा बनाइए। अब हम धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे, लेकिन ये देखिए बैक साइड से इस तरह से सिलाई डालेंगे, सिलाई के ऊपर से ऐसे धागा लेंगे और इसको सीधा बुनेंगे। अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे। इस फंदे को हमें सीधा बनाना है, लेकिन बैक साइड से देखिए इस तरीके से सिलाई लेंगे, ऐसे सिलाई के ऊपर धागा करेंगे और इसको सीधा बुनेंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे करेंगे और ये देखिए इस फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे। पूरी सिलाई को आपने ऐसे ही बनाना है, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, सीधे वाले फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इसको बुन देंगे। सिर्फ अंतर इतना ही हमने किया है कि हमने जो सीधा फंदा बनाना है उसमें हम बैक साइड से सिलाई लेंगे, सिलाई के ऊपर से ऐसे धागा घुमाएंगे और इसको सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक धागा घुमाकर फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे। इस फंदे को हमें सीधा बनाना है, लेकिन बैक साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुनेंगे। फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, इस फंदे को हमें सीधा बनाना है तो बैक साइड से फंदे में सिलाई डालेंगे, ऊपर से धागा लेंगे और इसको सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, बैक साइड से फंदे में सिलाई डालेंगे, ऊपर से धागा लेंगे और इसे सीधा बुन देंगे। फिर एक उल्टा, धागा पीछे, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो बैक साइड से सिलाई लेंगे, ऊपर से धागा घुमाएंगे और सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो फंदा हमने इस साइड से उल्टा बनाया वो इस साइड पर सीधा बनेगा और जो इस साइड से सीधा बनाया वो यहाँ पर हमारा उल्टा बनेगा, जिससे ये बॉर्डर दोनों साइड से एक जैसा बन जाएगा। तो देखिए ये पहला फंदा है, इसे आप उतार भी सकती हैं और अगर बनाना चाहें तो बैक साइड से सिलाई डालिए और फंदे को सीधा बनाइए।
फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे। ये देखिए, इस तरह से इस फंदे को हम उल्टा बनाएँगे। फिर धागा पीछे, इस एक फंदे को हम सीधा बनाएँगे तो बैक साइड से हम इस फंदे में सिलाई डालेंगे। सिलाई के ऊपर से धागा लेंगे और इसे सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा, धागा पीछे, बैक साइड से सिलाई डालकर फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा। ऐसे करते हुए आपको ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर देनी है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, सीधे वाले फंदे को बुनने के लिए बैक साइड से सिलाई डालकर और ऊपर से हम धागा लेंगे और फंदे को सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए, ऐसे करते हुए मैंने पूरी सिलाई को बना लिया है। इन्हीं दो सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है और ये जो बॉर्डर की लेंथ है, ये आपने पूरी करनी है। मैंने ये जो बॉर्डर बनाया है, ये पूरा तीन इंच बनाया है। ये देखिए, मैं आपको नाप कर भी दिखा देती हूँ। ये पूरा तीन इंच है। तो आप कम से कम डबल एक्सल साइज़ के लिए या एक्सल साइज़ के लिए तीन इंच का बॉर्डर आप ज़रूर बना लीजिएगा। तो चलिए एक बार मैं आपको फिर से ये बॉर्डर बनाना बता देती हूँ ताकि रिपीट करने में आपको कोई दिक्कत ना आए। तो पहला फंदा एस है, आप उतारिए या उल्टा बनाइए। फिर धागा पीछे करेंगे। इस फंदे को हमें सीधा बनाना है तो बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा, धागा पीछे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और फंदे को सीधा बनाएँगे, फिर एक उल्टा। ऐसे करते हुए आपने इस सिलाई को कंप्लीट करना है। ऊपर जो हमने डिज़ाइन बनाया है, ये हमारा सीधी साइड से शुरू होता है। दस सिलाइयों का डिज़ाइन है और बीस सिलाइयों में कंप्लीट होता है। तो आपको इसमें जो भी फंदे बढ़ाने हैं, वो बॉर्डर कंप्लीट करने के बाद आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए। तो चलिए अब मैं आपको इसमें फंदे बढ़ाना बताती हूँ। बॉर्डर में मैंने एक सौ यहाँ पर सात फंदे लिए हैं प्लाई वाली ऊन में और ऊपर सत्रह फंदे बढ़ाए हुए हैं। इस वाली ऊन से बनाना चाहती हैं तो बॉर्डर के 115 और ऊपर आपको 19 फंदे बढ़ाने हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ़ 21 फंदे लिए हैं तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए 10 के मल्टीपल प्लस चार फंदे होने चाहिए। तो यहाँ पर मैं 24 फंदे करूँगी तो तीन ही फंदे बढ़ाऊँगी। तो जैसे मैं यहाँ पर आपको फंदा बढ़ाकर बता रही हूँ, सेम आप इसमें थोड़े थोड़े गैप पर फंदे बढ़ाते जाइएगा। आपने एक ही जगह पर फंदे नहीं बढ़ाने हैं थोड़े थोड़े फंदे का गैप रखना है और पूरी सिलाई में फंदे बढ़ा देने हैं। तो ये देखिए, आप इस तरह से स्टार्टिंग के दो फंदे बनाइएगा जब इसमें फंदे बढ़ाने शुरू करो। और फिर यहाँ नीचे से एक लूप उठानी है और एक फंदा ऐसे करके बढ़ा देना है। तो फिर आप बीच बीच में थोड़े थोड़े से चार चार पाँच पाँच छः छः फंदे बनाइए और एक फंदा बढ़ा दीजिए। तो मुझे इसमें सिर्फ़ तीन ही फंदे बढ़ाने हैं।
क्योंकि दस के मल्टीपल प्लस चार करने के लिए मुझे चौबीस फंदे चाहिए। तो फिर आप जहाँ पर भी फंदा बढ़ाएं, नीचे से एक लूप उठा लेना और इसको इस तरीके से बुन देना। फिर लास्ट में भी आपके जब दो फंदे बचें तो वहाँ पर आपने एक फंदा इसमें बढ़ा देना है। तो ये देखिए, यहाँ जब लास्ट में दो फंदे बचेंगे तो इधर वाले फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठानी है और एक फंदा यहाँ बना देना है। तो मेरे यहाँ पर चौबीस फंदे हो गए हैं। अब इस चौबीस फंदे में देखिए सीधी साइड है और यहाँ डिजाइन की पहली सिलाई है। जैसे मैं आपको यहाँ से बनाना सिखा रही हूँ, सेम आप बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाकर अपना यहाँ से डिजाइन शुरू कीजिए, आगे आगे आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। तो पहला फंदा एस टी से उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद हम फिर से एक फंदा और उल्टा बनाएंगे। तो ये दो फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम ये सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागे को हम पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो ये देखिएगा, ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर एक सीधा, आठ उल्टे और एक सीधा, यही दस दस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। तो नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है, देखिए एक फंदा ये सीधा, जब हम इस तरह से बुनेंगे तो यहाँ पर आपके इकट्ठे दो फंदे सीधे आएंगे, एक इस वाले डिजाइन का और एक नेक्स्ट वाले डिजाइन का। तो एक सीधा हो गया, धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। आपके जितने भी फंदे हों बार बार यही दस दस फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। तो लास्ट में आपके फिर दो फंदे बचेंगे, इनको आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा बना दीजिए। तो यहाँ पर डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कीजिए, क्योंकि इस डिजाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी उल्टी बनेंगी। तो इस तरह से आप इसकी दूसरी सिलाई को बुन लीजिए। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और अब इसकी ये तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तो तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनेगी। ये जो दो फंदे हैं ये हमारे हर बार सीधी और उल्टी दोनों साइड से उल्टे ही बनेंगे।
तो ये दो फंदे बनाने के बाद अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो धागे को पीछे करेंगे, ये जो सीधा फंदा है इसको हमें यहाँ पर बुनना है और इस उल्टे वाले को यहाँ पर लाकर बनाना है, यानी हमें फंदे ट्विस्ट करने हैं। तो सीधे वाले को छोड़ देंगे और बैक साइड से इस उल्टे वाले फंदे में सिलाई डालेंगे, इस सीधे को उतार कर इस हाथ की सिलाई पर ले लेंगे और इसको पीछे से लाकर हम आगे कर देंगे और इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बना देंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ छह फंदे उल्टे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा फंदा और ये सीधा, इसको हमें यहाँ पर बुनना है और इस वाले को यहाँ लेकर जाना है। तो इस उल्टे वाले को छोड़ देंगे, सीधे वाले में फ्रंट साइड से सिलाई डालेंगे, इसको उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे हम पलट के आगे कर देंगे। अब देखिए बैक साइड से सिलाई डालेंगे और इसको हम सीधा बुनेंगे। इस वाले फंदे को भी हम सीधा ही बुन देंगे। ये दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो ये देखिए ये सीधा और ये उल्टा, इसको हम छोड़ देंगे, बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, सीधे वाले को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। इसे पीछे से लाकर आगे कर देंगे और एक अब आगे से सिलाई डालेंगे और ये दो फंदे हमने सीधे बनाए। धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा पीछे, इस उल्टे वाले फंदे को छोड़ देंगे, इस सीधे वाले को हम ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे हम पलट के आगे करेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम यहाँ सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के हमारे जो दो फंदे हैं इनको हम उल्टा ही बुन देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही दस-दस फंदे का डिजाइन आपको बार-बार रिपीट करना होगा। चौथी सिलाई उल्टी साइड से आप पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब इसकी ये पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहले ये दो फंदे हैं, इनको हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे कर देंगे, ये एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब ये सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए दो तरीके होते हैं फंदे ट्विस्ट करने के, एक तो मैंने आपको पहले बताया है और एक मैं आपको अब बता देती हूँ। देखिए इस सीधे वाले को छोड़ दीजिए, उल्टे वाले फंदे में बैक साइड से सिलाई डालिए और इसको आप इस तरह से सीधा बुन लीजिए। अब ये जो सीधा बच गया इसमें आगे से सिलाई डालिए और इसको भी सीधा बनाइए और दोनों को एक साथ उतार दीजिए। तो देखिए उल्टे वाला फंदा हमारा यहाँ पर आकर सीधा बन गया और सीधे वाला आगे चला गया। अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हम धागा पीछे करेंगे। देखिए इस उल्टे वाले फंदे को हमें बाद में बनाना है, सीधे वाले को पहले। तो आगे से सिलाई डालेंगे और इस सीधे वाले फंदे को हम पहले बुन लेंगे। अब ये जो उल्टा बच गया इसमें भी हम इस तरह से सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब देखिए यहाँ पर बीच में दो फंदे आपको सीधे नजर आएंगे। इन दोनों को आप इस तरह से सीधा बनाइए। एक बार आपका डिजाइन सेट हो जाएगा तो आगे आगे आपका आराम से बनता चला जाएगा। अब ये सीधा फंदा है और ये उल्टा है, इसको हमें यहाँ पर बुनना है और सीधे वाले को यहाँ। तो बैक साइड से सिलाई डालेंगे, उल्टे वाले फंदे को हम पहले सीधा बुनेंगे, फिर ये जो सीधा बच गया इसमें आगे से सिलाई लेंगे, इसे भी सीधा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बना देंगे। अब फिर से हम धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। तो उल्टे वाले फंदे को छोड़कर आगे से सिलाई डालकर सीधे वाले को पहले बुनेंगे, फिर इस फंदे में सिलाई डालेंगे और इसे भी सीधा बुनकर दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर ये एक फंदा यहाँ सीधा और लास्ट के जो दो फंदे आएंगे इनको आप उल्टा बना दीजिए। भले ही मैं आपको यहाँ पर सिर्फ 24 फंदे में बता रही हूँ, आपके जब ज़्यादा फंदे होंगे तो आगे आगे आपका डिज़ाइन ऑटोमेटिक बनता चला जाएगा। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर दो फंदे हम ये उल्टे बनाएंगे। अब धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे यहाँ पहले सीधे बना देंगे। अब धागा पीछे ही रहे, इस फंदे को छोड़ देंगे, इस उल्टे वाले को हम बैक साइड से पहले सीधा बनाएंगे। फिर ये जो सीधे वाला है इसमें आगे से सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुनकर दोनों को एक साथ उतार देना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, यहाँ से उल्टे फंदे आपके घटते जा रहे हैं, ट्विस्ट करने पर सीधे वाले बढ़ते जा रहे हैं। धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को छोड़कर नेक्स्ट वाले सीधे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, इसको ऐसे बुन देंगे, फिर इस फंदे में ऐसे सिलाई लेंगे, इसे सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब यहाँ बीच में जो फंदे आपके आते जाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इस सीधे को और इस उल्टे को ट्विस्ट करना है। तो बैक साइड से उल्टे फंदे को हम पहले सीधा बनाएँगे और फिर ये जो सीधे वाला है इसमें हम आगे से सिलाई लेंगे और इसको बुन देंगे। दोनों को एक साथ उतार देंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे, ये उल्टा, ये सीधा, इनको ट्विस्ट करना है। तो सीधे वाले फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, इसको हम सीधा बुनेंगे। अब इस उल्टे वाले को भी सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। ये दो फंदे अब सीधे और लास्ट के दो फंदे आपके उल्टे आएँगे। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और आठवीं सिलाई पर इसे उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और अब इसकी ये नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तो ये देखिए पहले वाले दो फंदे हम इस तरह से उल्टे बनाएंगे, फिर धागा पीछे, तीन फंदे ये सीधे। अब ये सीधा और ये उल्टा, तो इसको हम छोड़ देंगे। बैक साइड से उल्टे फंदे को पहले सीधा बुनेंगे, फिर ये जो सीधे वाला है इसमें आगे से सिलाई डालेंगे और इसे ऐसे सीधा बुन देंगे। अब ये एक उल्टा और ये सीधा, इनको ट्विस्ट करना है। तो आगे से सिलाई डाल लेंगे और सीधे वाले फंदे को हम पहले बुन देंगे, फिर उल्टे वाले फंदे में सिलाई लेंगे और इसे भी हम सीधा ही बना देंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे बुनने के बाद ये वाला सीधा और ये वाला उल्टा, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो एक तरीका तो मैं ये आपको बता रही हूँ, दूसरा फिर से बता देती हूँ। इस फंदे में उल्टी साइड से सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे, फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे, इसे पीछे से लाएंगे और आगे कर देंगे और दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे। जो भी तरीका आपको आसान लगे वैसे आप फंदे ट्विस्ट कर सकती हैं। अब ये उल्टा और ये सीधा, तो आगे से इसमें सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर कर देंगे और इसे हम पलट के आगे करेंगे और ये एक और ये दोनों फंदे सीधे। अब ये जो तीन फंदे सीधे दिख रहे हैं लास्ट में, इनको भी हम सीधा बुनेंगे। अब दो फंदे ये उल्टे आ जाएंगे। तो नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए आप इस सिलाई को पूरा कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस सिलाइयाँ ये डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें इन्हीं दस सिलाइयों को दोबारा से रिपीट करना है, सिर्फ इस डिजाइन की जगह चेंज हो जाएगी। ये जो उल्टे वाले फंदे हैं इन सीधे वाले पर आ जाएंगे और यहाँ पर ये जो दो फंदे इकट्ठे आपके जुड़ गए हैं सीधे वाले, ये आपके सीधे बनेंगे। तो ग्यारहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फंदे आप इस तरह से स्टार्टिंग में उल्टे बनाइए, धागा पीछे और फिर दो फंदे आप ये इकट्ठे वाले हैं जो इनको सीधा बनाइए। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। ये स्टार्टिंग के छः फंदे छोड़कर दो सीधे और आठ उल्टे, यही दस दस फंदे का डिजाइन आप आगे आगे बनाते जाइए। फिर धागा पीछे करेंगे और ये देखिए ये दो फंदे यहाँ सीधे आएँगे, धागा अपनी तरफ, लास्ट में आपके छह फंदे उल्टे आएँगे। तो इस तरह से ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए बारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तेरहवीं सिलाई सीधी साइड पर। अब हम यहाँ ये पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो धागे को पीछे करेंगे, सीधे वाले फंदे में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इसको हम पहले बुन लेंगे। अब ये जो उल्टा बच गया इसमें हम आगे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसे भी सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब ये सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को ट्विस्ट करना है। तो बैक साइड से उल्टे वाले फंदे को पहले सीधा बनाएंगे, जो ये सीधा है इसमें आगे से सिलाई लेंगे, इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से हम इसमें फंदे ट्विस्ट करेंगे। तो धागा पीछे, ये उल्टा और ये सीधा, उल्टे वाले को छोड़कर सीधे वाले को ऐसे लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर करेंगे और इसे हम आगे कर देंगे। दोनों में से आप तरीका कोई भी अपना लीजिए, सिर्फ हमें ये फंदे ही ट्विस्ट करने हैं। ये सीधा, ये उल्टा। बैक साइड से इसे लेंगे, इसको उतार कर फ्रंट वाली सिलाई पर और बैक साइड से इसे हम यहाँ बीच में करेंगे और दोनों फंदों को सीधा बुन देंगे। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही बनाते जाइए। लास्ट में आपके पांच फंदे होंगे, इनको आप उल्टा बुन दीजिए। तो इस तरह से तेरह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई। चौदहवीं सिलाई को आप उल्टी साइड से बिल्कुल उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कीजिए। अब इसकी ये पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। पंद्रहवीं सिलाई को देखिए, एक, दो, तीन और ये चार फंदे इस तरह से उल्टे बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा है और ये सीधा है, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो उल्टे वाले को छोड़कर सीधे वाले को हम पहले बुनेंगे। तो आप इस तरीके से भी बना सकती हैं, सीधे वाले में आगे से सिलाई डालकर इसको पहले बुन लीजिए। अब ये जो उल्टा है इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको बुनेंगे, दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब ये दो फंदे यहाँ सीधे, अब ये सीधा और ये उल्टा, तो बैक साइड से उल्टे फंदे को हम पहले बुनेंगे, फिर फ्रंट साइड से सिलाई डालेंगे और सीधे वाले को बुनेंगे और इन दोनों को फिर एक साथ उतार देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे हम ये उल्टे बुन देंगे। अब फिर से हमें फंदे ट्विस्ट करने हैं तो इसे छोड़ देंगे, सीधे वाले फंदे को आगे से सिलाई डालकर पहले बनाएंगे और फिर हम इसके दूसरा जो हमारा उल्टा फंदा है इसमें आगे से सिलाई डालेंगे और इसे भी बुन के उतार देंगे। फिर ये दो फंदे यहाँ सीधे। अब इस फंदे को हमने बाद में बनाना है, इसको पहले, तो बैक साइड से सिलाई डालेंगे, इसको पहले बुन देंगे, फिर इसमें आगे से सिलाई डालकर इसे भी बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। लास्ट में आपके चार फंदे होंगे, इनको आप उल्टा बनाइए। पंद्रह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, सोलहवीं सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सोलह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, सत्तरवीं सिलाई है और इसकी ये सीधी साइड है। ये तीन फंदे हम स्टार्टिंग के उल्टे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और इन दोनों फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो पहले को छोड़कर देखिए दूसरे वाले में सिलाई डाली, इसको बैक साइड की सिलाई पर किया और इसे पलट के सबसे आगे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इन दोनों को ट्विस्ट करना है तो इसे छोड़ देंगे, बैक साइड से इसको हमें पहले बुनना है। तो आप ऐसे भी कर सकती हैं, इसे उतारिए, आगे कर दीजिए और इसे पीछे से हम यहाँ लाकर सीधा बुन देंगे। अब देखिए यहाँ पर धागा अपनी तरफ करेंगे और सिर्फ दो फंदे ये उल्टे आएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और फंदे ट्विस्ट करेंगे। ऐसे ही डिजाइन को बार-बार आपने रिपीट करते जाना है। सीधे वाले फंदे को हमने पहले बना लिया, उल्टे वाले को आगे किया तो उनको भी सीधा बुन दिया। तो दो ये हो गए हैं, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इस सीधे वाले को छोड़कर उल्टे वाले को हम पहले बुनेंगे। तो बैक साइड से सिलाई डालकर उल्टे वाले को पहले बुन लिया, फिर फ्रंट साइड से सिलाई डालकर सीधे वाले को बाद में बुना और दोनों को एक साथ उतार देंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, इनको आप उल्टा बनाइए। सत्रह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई, अट्ठारहवीं सिलाई उल्टी साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स 18 सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई, 19वीं सिलाई है और सीधी साइड है। तो ये दो फंदे उल्टे, फिर धागे को पीछे करेंगे, इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करना है। तो इसे छोड़ देंगे और इस सीधे वाले फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे। इसको हम पहले बुनेंगे, फिर इस उल्टे वाले को हम सीधा बुन देंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। और ये बीच वाले फंदे अब हम सीधे बना देंगे, क्योंकि यहाँ सीधे उल्टे फंदे से ही ये डिजाइन बन रहा है। अब इस फंदे को और इसको ट्विस्ट करना है तो बैक साइड से उल्टे फंदे को पहले बुनेंगे, ये जो सीधे वाला है फ्रंट साइड से सिलाई डालेंगे और इसको बाद में बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो उल्टे को छोड़कर आगे से सिलाई डालकर सीधे वाले को बुनेंगे, फिर इस उल्टे वाले को भी सीधा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे। बीच वाले फंदों को फिर से हम सीधा बुनेंगे। अब ये देखिए, ये सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को ट्विस्ट करना है तो बैक साइड से उल्टे वाले फंदे को पहले बनाया, इस सीधे वाले को हम बाद में बुनेंगे और उतार देंगे। लास्ट में आपके सिर्फ दो ही फंदे बचेंगे, इनको उल्टा बनाइए। 19 सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, 20वीं सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 20 सिलाइयों में इस तरह से ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं 20-20 सिलाइयों को जब आप बार-बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से बहुत ही शानदार आपका ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार के स्टार्टिंग के लिए देखिए, जैसे बॉर्डर के बाद हमने ये पहली सिलाई बुनी थी, सेम टू सेम हमारी यहाँ से बुनी जाएगी। तो मैं आपको एक सिलाई इसकी बुनकर दिखा देती हूँ ताकि डिज़ाइन को रिपीट करने में आपको कोई दिक्कत ना आए। तो ये देखिए, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा, ये दो फंदे छोड़कर यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो रहा है। तो एक सीधा हो गया। अब आठ उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो फिर से देखिए, एक सीधा धागा अपनी तरफ और आठ फंदे हम उल्टे बनाएंगे। आपके जितने भी फंदे हों बार-बार इसी डिजाइन को रिपीट करना है। आठ उल्टे बनाने के बाद एक फंदा सीधा और फिर लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बना दीजिए। तो ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। इन्हीं 20-20 सिलाइयों को जब आप बार-बार रिपीट करती जाएंगी तो बहुत ही प्यारा सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिजाइन पसंद आया हो ये sweater बनाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कर दीजिए। आज की इस वीडियो में मैं इतना ही सिखाऊंगी। इसकी अगली वीडियो में मैं आपको आर्म होल की कटिंग करना और वी गले की घटाई करना बताऊंगी। इसका जो मैं बैक पार्ट बनाती हूँ वो देखिए इस तरह से बिल्कुल सीधी उल्टी सिलाइयों से बुनती हूँ। बैक साइड पे भी अगर आप कोई डिज़ाइन बनाना चाहें तो बना सकती हैं, नहीं तो जेंट्स sweater में पीछे का पार्ट अगर हम प्लेन बुनते हैं तो उसकी लुक बहुत अच्छी आती है। तो बैक पार्ट में सिर्फ बैक साइड के गले की घटाई बाकी है, बाकी ये हमारा बन चुका है। तो फ्रंट पार्ट में हमने इसमें डिजाइन डालना होता है। तो इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आर्म होल की घटाई करेंगे, डिजाइन को सेट करना और गले की घटाई करना बताएंगे। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।